आप लोगों ने सुना होगा कि मैं बहुत समय से कल्चर टेरिज्म पर बोलता चला रहा हूँ कल्चर टेरिज्म सोची समझी एक ऐसी रणनीती है जिससे सभी भारतियों को उनके धर्म से उनकी सक्ति से उनके संसकारों से उने दूर करें और ये प्रवेश करती है एजुकेशन से हम अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए लाखों रुपे बरबाद करते हैं बच्चे भी पढ़लिक करा जाते हैं अंत में बच्चे बनते क्या हैं जब कोई मा कहती है न कि मेरा बेटा मेरी बात नहीं मानता मैंने इसकी पढ़ाई में लाखों रुपे लगाए लेकिन आज मेरा बेटा मेरे पास नहीं है तो दिल रो पड़ता है माने पिता ने अपने पूरे जीवन वर की कमाई एक बेटे पे स्पेंड कर दी और वो बेटा कहता है कि मैं आपको नहीं जानता आप बेकार की बाते करते हो मुझे समय के साथ दोड़ने दो तब इतनी तकलीफ होती है मेरे वाई भेन कि माबाप के हातों में आया क्या माबाप को क्या मिला माबाप के हाथ क्या लगा और ये सारी बज़े जो हैं ये हैं संसकारों की बहिनता जब जीवन में संसकार नहीं होंगे आज मेरी कोई बिटिया कह रही थी माराज जब मैं स्कूल जाती हूँ तो मुझे तिलक लगाना हईलाव नहीं है मुझे कंटी पहनना है एलाव नहीं है मैं कलावा नहीं बाहन सकती एक तरफ मेरे देश का सम्झान कहता है प्रत्य कव्यक्ति अपने धर्म का पालन हर जगे कर सकता है दूसरी तरफ convent में पढ़ने Öअले लोग इंग्लिस मीडियम में पढ़ने वाले लोग इवन बिचारे हिंदू लोग जो English medium इस्कूल चला रहे वो भी मना कर देतें कि आप तिलक लगा के नहीं आ सकते आप कंठी नहीं पहन सकते आप राम राम नहीं बोल सकते आप रादे रादे नहीं बोल सकते बताइए ये सब के पीछे क्या सड्यंत्र है कै ये सड्यंत्र नहीं है तुमारे बच्चों को तुमारे इतियास से संस्कृति से तुमारे संस्कारों से दूर करना बोली है कि नहीं बोली है कि नहीं आपने पैसा दिया आपने अपना बच्चा दिया भारत का भविश्य उनको दिया और उन्होंने आपके पैसे को यूज किया आपके बच्चे को यूज किया और भारत के भविश्य को चरित्र सुनती है या नहीं मुझे नहीं पता कि मेरी इस बात को आप समझते हो कि नहीं लेकिन अगर चाहते हो कि आपके बच्चे बापके बुड़ापे में आपका सारा बने तो यह modern education जो है यह बहुत गलत है उन स्कूलों में बिरकुल आप अपने बच्चे मत पढ़ाईए जहां तिलक लगाना मना हो जहां कंटी पहनना मना हो जहां पर राम राम बोलना मना हो ऐसे स्कूलों में ऐसे कॉलेजों में आप अपने बच्चे मत भेजे अगर चाहते हो कि आपका बच्चा चाहे कम पढ़े लेकिन आपके घर को चला सके आपके संस्कारों को समझ सके ऐसी जगे पर आप अपने बच्चे पढ़ाएं यह मैं आप सबसे प्रार्थना इसलिए तो गुरुकुलम होते थे पहले पहले जो लोग गुरुकुलम में पढ़ते थे वो जिन्दा नहीं रहते थे उनकी जिन्दगी नहीं थी सब था लेकिन अब ऐसा नहीं है आप सब से मैंने विदन कर रहा हूँ अभी मैं अपने ट्रश्टी लोगों से भी प्रार्थना करूँगा कि बहुत जल्दी कुछ ऐसा किया जाए जिससे मेरे भारत के नौजवानों को ये पता चल सके कि आखिर मेरे भारत की सब्विता क्या है संसकार क्या है और जन्माष्टमी पे होने वाले उस समय कुछ ऐसा जरूर किया जाए जिसमें पता चल सके मेरे बच्चों को कि आखिर भारत है क्या भारत कहते किसको है भारती है कौन है जैसे तमाम सीरियल आते है मेरा भी बड़ा मन है एक सीरियल आए मैं भारत हूँ मैं भारत हूँ जहां धर्म से सम्मद जहां संसकारों से सम्मद जहां इतियास सम्मद देते हैं लोगों की नॉलेज बढ़े सच्चा ज्ञान उने मिले उसे नॉलेज ही नहीं अगर भगवान मेरा सपोट करे आप लोग मेरा सपोट करे तो उने नॉलेज भी मिलेगी और जो ज़़ादा इंटलिजेंट होंगे उन्हें इनाम भी मिलेगा मैं भारत हूँ मैं अपने सोशल मीडिया वालों से अपने सभी ट्रेस्टियों से और पूरी जनता जनारधन से एक प्रार्तना करता हूँ आप मेरा साथ देजिए हम नई एक क्रांती अपने देश में नौजवानों के लिए लेकर आएंगे अपने बच्चों के ले लेकर आएं